नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग आप सभी का फिर से स्वागत तो आपके अपने यूटिव चैनल निहाल फिटनेस पे दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता हुआ कि मेरे इस चैनल पे गेंग स्रीज का 60 जैज का गेंग सरी चल रहा है और दो दिन अल्लेडि निकल चलिए आपको दिखाते हैं क्योंकि आपको पतावना चाहिए कि सोल्डर सरीर का सबसे खुब सूरत पाथ है उसी से आपका बोडी का खुब सूरती बढ़ता है तो चलिए किरिम ठीम छोड़ करके सोल्डर का एक सबसे कर दीजिए सबसे पहले चलिए प्रेस के साथ आपको लगाना है सेकेंड डंबल फ्लाइ रियल देट फ्लाइ चलिए लगा जू करके से बैंड होकर के कमर को अंदर करना है कि दाउन पीछे से लें पीछे से पीछे लें पीछे से पीछे लो टिक आप अगे है कि तरिए गोड़ी पस दोस्तों एक बात आपको सम्झा दू ओबर मिलेटरियर ओवरेट प्रेस में आपको थोड़ा सा हेबी बेड रखना है और यह डेट फ्लाइब में थ्लाइट भा है और इस तरौह्त प्रेस नेखेत करना है यैससे और करने वाले अपटरियर प्रेसट का और है को और अच्ट यह सानी करना है और Reach और से रिकास होना चाहिए आप देख सकते हैं चलो उठाब ज्यादा क्लोज नहीं न ज्यादा वाइड नॉर्मल अपने सोल्डर के विट के हिसाब से पकड़ना है तरहिए पाइफ लुए विट नाइं टेन बस बागे सकता आपको मजी गया होंगे सेम सेंगोई दस ते बारे रेपरेटेशन और चार से फिर चलते हैं लास्ट एक्साइज के लिए चली दिखाते हैं लास्ट एक्साइज को नहीं होगा सो करने वाले हैं फ्रांट रेजर अच्छा इसमें ट्विस्ट क्या है बहुत आई लोग के लिए तो उसके लिए हैं आपके जिम में हाइमर रोड जरूर होगा अगर हाइमर आपके जिम में नहीं है तो आप सिंपल ब्लेंड ट्रैसेप जो रोड और इजी बारवा उसका भी दो तीन सही है चार पांच छे शाथ आट नौ यह दो दस बस इस साइस को भी आपको शेम में सही चार सेट और दस से बार रेपरटेशन बस ज्यादा कुछ नहीं और हाँ एक चीबार तो दोस्तों नेक्स इससाइज हम करने वाले है आज मोल्ड प्रेस आइए दिखाते आज मोल्ड प्रेस कहते करना है चल चल रहे हैं एक घुमा डंबल को इस चाप जो घुमाने कई लोग क्या करते सीधा आधे पर ही छोड़ देते वह गलती नहीं करना है आप पूरा डंब और एक बता दू इस एकसाइज को आपको जितना स्लो करेंगा उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा उतना ही आपका जो का पार पाठ है वह ओतना ही ज्यादा हीट होगा और एक अलग चल है फाईट लगोव मैं सिक्स गोट अष्ट प्रेट करना है वह दो गया है यह है तो दोस्तो लास्ट हम करने वाले हैं डंबल स्रक्स अच्छा इसमें भी थोड़ा सा टिस्ट डाल दिए वो टिस्ट क्या है चलिए आपको दिखाते हैं आई कि नॉर्मारी डंबल स्रक्स हाजी में आप देखते हैं कोई भी खाड़ा होगे करता लेकिन यहां पर हमने क्या कि बैट करके पूड़ा मतलब की पूड़ा जो फोकस होना चाहिए स्टेप से उपथवादर होल्ड करना है तीन सेगेंड होल्ड करना है उपर यह चीज़ जांग लीजिए आदम फटा-फट जल्दी-जल्दी मैंसे इसे ने करना है फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टैन ब आठ भी रेपेटिशन हो सकता है 10 15 20 वी रेपेटिशन हो सकता है तो इसमें रेपेटिशन का कोई महिने नहीं है लेंगि चार्ट सेट करना है दोस्तों उमीद करता हूं कि आपके यह वीजियो पसंद आया होगा और आप लोग अच्छे से फॉलो कर रहे होंगे अगर किसी इसले हर पर के रिप्लाइ मिलता है कमेंट में भी रिप्लाइ मिलता है पुरा वेले पाइटिशन होते हैं इसलिए आप कमेंट का हरे कोशन कर सकते हैं थाइंक यू सो मस्ट लव यू वाल मिल से फिर नेक्स वीडियो में